नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस छोटी सी वीडियो में मैं आपको अपने टेरेस से मूली की छोटी सी हार्वेस्टिंग दिखाऊंगा। आप देखिए कितनी बड़ी साइज़ की मूली और कितनी अच्छी मूली मुझे मेरे ग्रो बैग से हार्वेस्ट करने को मिल रही है। तो दोस्तों, ये जो मूली मैंने लगा रखी है, इसको 24 बाई 24 इंच का मेरा ग्रो बैग है, जिसको मैंने फल वाले पौधों को लगाने के लिए मिट्टी भर के तैयार रखा था, पर अभी मेरे पास पौधे थे नहीं तो मैंने इसमें मूली के बीज डाल दिए थे। तो आप देखिए कितनी अच्छी मूली मुझे ये खाली पड़ी ग्रो बैग में लगाने से मिली है। और ढेर सारी मूली मैं आपको दिखाता हूँ इसमें से मैंने कुछ हार्वेस्ट की थी और कुछ अभी हार्वेस्ट कर रहा हूँ। दोस्तों, इसमें मैंने बस इतना किया था कि मूली के सीड्स करीब पाँच पाँच इंच की दूरी पे, ये देखिए छोटी एक मूली बे उखड़ गई, साथ में बेकार हो गई। तो पाँच पाँच इंच छः छः इंच की दूरी पे मैंने मूली के सीड्स लगा दिए थे और इसमें मैं वाटरिंग करता रहा और बीच बीच में एक दो बार मैंने इसमें लिक्विड कंपोस्ट सरसों की खली के अलावा मैंने और कुछ इसमें नहीं डाला है। बस मैंने जो मिट्टी जो बनाई थी इसकी मैं राइस हस्क के साथ मैं मिट्टी बनाता हूँ अपनी, तो मिट्टी काफ़ी मेरी पोरस है, बहुत ही ज़्यादा आप ये कह सकते हैं एरी है। तो मूली को नीचे तक जाना बहुत ही आसान रहा। तो इस वजह से जो मिट्टी मैंने बनाई है राइस हस्क मिला के, उसी की वजह से मुझे इतनी हैवी साइज़ की मूली हार्वेस्ट करने को मिल रही है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मैंने जो मिट्टी बनाई है इसका वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, लेकिन मैं फिर भी आपको बता दूं कि मेरे मिट्टी में thirty percent normal garden soil, thirty percent rice husk और थर्टी परसेंट काउडंग कंपोस्ट, साथ में बचे दस परसेंट में नीम खली, बोन मील, फास्फोरस और यूरि ह्यूमिक एसिड मिला के मैं अपनी मिट्टी तैयार करता हूँ। तो आप देखिए मिट्टी इतनी अच्छी होने की वजह से आप मूली की साइज़ देखिए कितनी अच्छी साइज़ मुझे मूली की मिली है। करीब दोस्तों ये दो फीट के आसपास, डेढ़ पौने दो फीट के आसपास एक मूली की साइज़ है। आप देखिए मेरे पूरे हाथ के बराबर, डेढ़ फुट से ऊपर सभी मूलियों की साइज़ है। तो दोस्तों आप भी ऐसे मिट्टी बनाएं और उसी में मूली लगाएं, बहुत ही अच्छी हार्वेस्टिंग आपको मिलेगी।